हेलो फ्रेंट्स मैं आप देख रहे हैं टेकार जे आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रैडमी 5 के कुछ टिप्स और ट्रिक्स की बेसिकली आप इसको बोल सकते हैं कुछ ऐसे खास फीचर्स जो के आपको इस फोन में देखने के लिए मिलते हैं शायद आपको नहीं पता होंगे और काफी इंटरस्टिंग फिचर्स है तो हम जलती से इस वीडियो को शुरू करते हैं और आगर आपने अभी तरकी स्वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक प्लीस अभी इस वीडियो को जरूर कर देजेगा फ्रेंट्स तो यहां पर आप देख सकते हैं फ्रेंट सबसे पहले हम चलते हैं डाइलर में और मैं आपको कुछ ऐसी उप्शन्स दिखाने वाला हूं जो शायद अभी तक आपने कभी भी MIUI में नहीं देखी होंगी आप यहां पर शायद गए ही नहीं होंगे तो यहां पर आपको जाना ह रहे हैं बिसकली आप डाइलर स्क्रीन पर हैं वहां पर आपको कोल रिकोर्टर की उप्शन तो देखने के लिए मिलती है लेकिन अगर आप कोल्स को ओटमेटिकली रिकोर्ट करना चाहते हैं हर बार तो आप यहां से इस उप्शन को नेवल कर सकते हैं और बड़ी हिसानी से अगर आप चाहें कुछ सेक्टर नमर्स में से उनको भी रिकोर्ट कर सकते हैं य达क बहुत अची चीज़ है फ्रेंस और आप आप साइलेंटली कोल रिकोर्ट करना चाहते हैं तो आप यहां पर कोल रिकोर्टर नोट्फिकेशन को डीसेबल भी का सकते हैं यए कुछ ऐसी है friends जो अभी तक शायद आपने कभी भी MIUI में नहीं देखी होंगी उसी के साथ अगर आप यहां पर जल जाते हैं incoming call settings में friends यहां पर आपको कुछ gestures जैसे sport मिल जाता है जैसा कि आपको Moto के phones में देखने के लिए मिलता है सबसे पहले हैं यहां पर flip to silence ringer तो बेसिकली आप phone को flip कर सकते हैं अगर आप call को silent करना चाते हैं आप यह भी select कर सकते हैं कि जब आप phone को कहीं से उठाएं तो call जो है वो automatically silent हो जाए quiet ringer when lifted उसी के साथ यहां पर कुछ और options हैं जो कि आप यहां से select कर सकते हैं proximity sensor को basically अगर आप बंद करना चाहें तो कर सकते हैं वो एक ऐसी option नहीं है मेरे हिसाब से जिसको आप use करना चाहेंगे उसी के साथ एक और जो true color जैसी option आपको MIOE के इंदर देखने के लिए मिलती है वो है identify phone numbers की इसको इसको आप चाहें कि अगर आप चाहें कि अगर आपका wifi का network थोड़ा कम है automatically phone data पर switch कर जाए ये एक ऐसी option है जो कि अगर आप wifi और data दोनों use करते हैं उस case में आप इसको use कर सकते हैं यहां से अगर हम चल जाए वापीस friends इसके बाद हम चलते हैं चाहें और यहां से अगर आप डबल टैप कर सकते हैं और आप देख सकते हैं और आप देख सकते हैं और अब हम चल जाते हैं यहां से वापीस friends इसके बाद आप चल यहां पर भी कुछ interesting options हैं, सबसे पहली option है वोलवेपर क्रॉसल की, तो मैं आपको बता दों friends कि अगर आपने इस option को अभी तक use नहीं किया है, तो यह एक ऐसी option है, जो मेरे हिसाब से आप बहुत जल्दी इसको use करना चाहेंगे, इस option को enable करके friends, आप basically क्या होगा कि जब भी आप lock screen पर आएंगे, तो वोलवेपर जो है, वो automatically change होता रहेगा, या आप बोसकते हैं कि कुछ regular intervals पे वोलवेपर जो है lock screen का, वो automatically change होता रहेगा, अगली option यहां पर है wake lock screen for notifications की, इसको आप ambient display भी बोसकते हैं, कुछ phones में इसका नाम जो है, वो ambient display होता है, basically अगर आप चाहते हैं कि कोई भी notification जब आपके phone पर आए, तो phone जो है, वो automatically screen on हो जाए और wake up हो जाए, तो आप इस option को enable रख सकते हैं, उसी के साथ यहां पर कुछ और options है, जिसको आप choose कर सकते हैं, अगर आप use करना चाहते हैं, पहली option यहां पर है wake with volume buttons, तो volume buttons को press करके, आप phone को wake कर सकते हैं, उसी के साथ यहां पर launch camera की option है, तो अगर आप volume button को, दो बार press करेंगे, volume down button को, तो आप camera open कर सकते हैं, यह कुछ options हैं, जिसको अगर आप use करना चाहें, तो कर सकते हैं, इसके बाद friends हम चाल जाते हैं, notifications and status bar में, यहां पर भी कुछ options हैं, जो हो सकता है, कि आपने अभी तक use नहीं की हो, सबसे पहली option जो यहां पर default mode में आपको disabled देखने के लिए मिलती है, वो है show notification icons, basically friends, अगर आपके पास कोई भी notifications आती हैं, अगर आपने इस option को enable नहीं किया है, तो यहां पर आपको just three dots दिखाएगा, कि आपके पास कोई notification है, और यहां पर आपको notification पैनल को नीचे करके देखना पड़ेगा, कि क्या notification space के लिए आपके पास आई हैं, लेकिन अगर आप इस option को enable कर देते हैं, तो जीस app की notification आपके पास आई है, वो आपको आइकन उपर देखने के लिए मिल जाएगा, उसी के साथ यहां पर show connection speed है, इसको enable करके आप network speed है, यहां पर just इसके बाद आपको जाना है home screen and recents में, यहां पर आप show memory status को own कर सकते हैं, अगेन यह एक ऐसी चीज़ है, जो के पहले अगर आप पुराना कोई phone use कर रहे हैं, पुराने MIUI के वरजन के साथ, वहां पर आपको यह चीज़ automatically enable देखने के लिए मिलती थी, basically यहां पर अगर आप देखेंगे, अब यह memory show कर रहा है, इसको अगर आप disable रखते हैं, तो यहां पर यह memory show नहीं करता, तो अगर आप चाते हैं कि आपको हमेशा पता चलता रहे हैं, कि आपकी time कितनी free है, कितनी use हो रही है, तो आप इस option को enable कर सकते हैं, यह एक अच्छी option है, जो के पहले मैं ज देखने के लिए मिलता है, तो second space के option के बारे में आपने जरूर सुना होगा friends, इसको यूज करके बेसिकलिए आप phone में दो accounts की तरह, phone में दो accounts यूज कर सकते हैं friends, बेसिकलिए जैसके आप users option यूज करते हैं, windows में या laptop वगरा में, उस तरहां की option यहां पर आपको देखने क friends, यहां पर भी आपको काफी सारी options देखने के लिए मिलती है, सबसे पहली option है quick ball, तो अगर आपने यहां पर additional settings में आप कभी भी नहीं आए हैं, तो यहां पर आपको काफी सारी options ऐसी देखने के लिए मिलेंगी, जिसको यूज करके आप phone को काफी बहतर तरीके से यूज कर पांच shortcuts आपके पास हैं, जो कि आप choose कर सकते हैं कि कोई भी जो आप रखना चाते हैं, और इसको अगर आप tap पर रखना चाते हैं, तो tap ठीक है, नहीं तो आप swipe पर भी इसको set कर सकते हैं, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं friends, यहां पर इसको मैं खोलता हूँ, इधर swipe क इसके बाद आपको यहां पर buttons and gesture shortcuts के option देखने के लिए मिलती है friends, अगेन यहां पर आपको बहुत सारे shortcuts ऐसे देखने के लिए मिलेंगे friends, जिसको यूज करके आप phone को बड़ी असानी से यूज कर पाएंगे, कुछ ऐसे shortcuts जो आप phone में बहुत जाला यूज करते हैं, वो साथ यहां पर आपको एक full screen mode के option देखने के लिए मिलती है, जो के basically 18 to 9 की वैसे यहां पर आ गई है, तो इसमें क्या है कि अगर कोई app आपकी full screen mode में नहीं चल रही है, उपर और निचे थोड़े black parts आपको देखने के लिए मिल रहे हैं, तो यहां से आप उस option को enable कर सकते हैं उसके बाद यहां पर है one handed mode जो के most probably आपको पता होगा friends, इसके बार मैं जल्दी से आपको दिखाता हूँ, इसको आपको enable कर देना है और इस तरह आपको swipe करना है, और आप phone को screen को basically छोटा कर सकते हैं और one handed mode जिसको बोलते है friends, अगर आप एक हाथ से किसी time पर phone को use करना चा आते हैं, तो आप इस तरफ को swipe कर सकते हैं, और इसके बाद यहां पर एक और जो बहुत interesting option है, वो है dual apps की friends, अगर आप इस phone में किसी भी app का dual app बनाना चाहते हैं, तो वो possible है, मैं आपको बता तुम friends के बहुत सारे phones में आपको dual apps की option तो देखने के लिए मिलती है, अगर मैं और option देखने के लिए मिलेगी, जैसा कि अगर आप देखेंगे, क्रिक पर्स में कोई भी account की आपको जूरत पड़ती ही नहीं है, लेकिन फिट भी उसको भी आप dual apps की तरह यूज़ कर सकते हैं, इसके साथ एक और option जो काफी सारे लोगों ने में से पूछा है, friends के permissions की option जो apps आपने install की हैं, उसको आपने कौन-कौन सी permissions दी हैं, क्या का वो यूज़ कर सकती है, तो अगर आप चाल जाते हैं यहाँ पर other permissions में, यहाँ पर आपको आपकी सब installed apps देखने के लिए मिलेंगी, और इसको अगर आप खोल देंगे, तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि कौन-कौन सी permissions वो मांग रहा है, और कौन-कौन सी permissions आपने उसको दी हैं, उसको आप यहाँ से change भी कर सकते हैं, अगर आप करना चाहते हैं, उसके साथ हैं यहाँ पर permissions हैं, तो यहाँ पर basically सब permissions हैं, camera के दिख सकते हैं कि किसकी sap को permission है, और अगर आप चाहते हैं किसी को disable क करना वह आप कर सकते हैं तो यहां पर प्रमीशन फुल फ्लेश्ट आपको देखने के लिए मिलती है फ्रेंट्स किसी भी तरह से आप उसको चेंज या एडिट कर सकते हैं उसी के साथ एक और जो इंटरस्टिंग उप्शन है वह यहां पर आटो स्टार्ट की फ्रेंट्स अग अगर यहां पर कोई ऐसी एफ है जिसको आप कम यूज़ करते हैं और आप चाते हैं कि वह आटमेडिकली स्टार्ट ना हो बार बार और जब आप उसको यूज़ करें अपकी बैटरी यूज़ कर सकते हैं यह एक बहुत अच्छी अप्शन है अगर आपके फोन की बैटरी लाइफ है वो काफी कम हो रही है और आपको काफी दिखते हैं हमाँ पर आ रही है लास्ट ओप्शन जो सेटिंग्स में है वो है यहां पर एप लोग इसके आगे भी कुछ जो के फौन में हैं बीसकली Android के वाजन की वेज़े है है या सब्सक्राइब के यहां इतना अगर आप चल जाते हैं तो आपको इतनी शारी उप्शन इसके अंदर Christian देखने के लिए मिलती है जिसमें से कोई भी आप select कर सकते हैं और कोई भी font अगर आप use करना चाते हैं सारे free हैं उसमें से आप कोई भी font use कर सकते हैं और theme वगरा अगर आप यहां से कोई भी select करना चाते हैं काफी सारी free options यहां पर आपको देखने के लिए निलता है हालन के इसको यूज करने के लिए आपको इयर फोन की जूरत है लेकिन एटलिष आफम डिडिक आपको देखने के लिए मिल जाता है तो एंटेट नहीं मिलता है उसी के साथ मैं आपको बता दुं फ्रेंड कि आप split screen वोगारा इस phone में बड़ी ही सानी से यूज़ कर सकते हैं split screen को यूज़ करने के लिए बेसिकलिए सबसे पहले आपको दो ऐसी apps को open कर देना है जो split screen को support करता है एक तो हमने खोल दिया है settings दूसरे हम खोल दे है chrome उसके बाद आपको जाना है recent में यहां पर किल्ग करना है split screen पर एक app को उठा के आपको उपर फेंग देना है दूसरी app को यहां पर आपने set कर देना है और आप देख सकते हैं कि आप split screen को बड़ी ही सानी से यूज़ कर सकते हैं काफी अच्छे से काम भी करती है कोई भी दिक्कत यहां पर नहीं है इसको आप precise बगरा कर सकते हैं अगर आप precise करना चाहते हैं इसी के साथ यहां पर आपको three finger screenshot की option भी देखने के लिए मिज़ जाती है और scroll short की option भी देखने के लिए मिज़ जाती है जहां पर भी मैं क्लिक कर दूँगा इस्टोप हो जाएगा तो यह भी काफी अच्छी option है अगर आप पूरी एक लंबी screen का screenshot लेना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं उसी के साथ यहां पर एक और अच्छी option जो MIUI की है वो एक नहीं बलके मैं बोलूँगा दो पहली जो है वो widgets में है widgets में आपको कुछ quick functions की option देखने के लिए मिलती है quick functions में basically क्या है जैसे अगर आप कोई cleaner को अगर आप यहां पर लख लेते हैं तो RAM आप जस्ट इस button को क्लिक करके clear कर सकते हैं जासा कि अगर मैं इन सब apps को यहां पर move करना चाहता हूं इन सब को select करके मैं को just यहां पर drop करना है और आप देख सकते हैं कि सारी apps बाहर आ चुकी हैं तो home screen editing के लिए भी काफी सारी interesting options यहां पर हैं तो आप इन में से बहुत सारे features को use कर पाएंगे और आप देख पाएंगे काफी अच्छे से इसके बाद आप phone को use कर पाएंगे तो अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगे है तो इसको like करना बिलकुल मत भूलीगा friends अगर आपके कुछ स्वाल है किसी भी app के बारे में किसी भी feature के बारे में वह आप मुझे निचे comments में पूर सकते हैं इसी के साथ आप मारे channel को subscribe करना मत भूलीगा friends इस फोन में काफी सारी और वीडियोस बनाने वाला हूं और ऐसी वीडियोस आपको इन फीचर भी हमेशा देखने के लिए मिलती रहेंगी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद friends